सिर्फ मेहनत से एग्ज़ाम क्लियर नहीं होता है दोस्तों, याद रखिएगा। पता चला आप पढ़ तो रहे हैं, 12 घंटा 14 घंटा पढ़े जा रहे हैं, लेकिन आपका एग्ज़ाम क्लियर नहीं होता है। आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, दो चीज़ हर स्टूडेंट में होना चाहिए, तभी आप एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। नंबर 1 जो है दोस्तों वो है आपका मेहनत, और दूसरा है आपका स्ट्रैटेजी। ठीक है, कुछ लोग मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं, 14 से 15 घंटा पढ़ लेते हैं, लेकिन एग्ज़ाम क्रैक नहीं होता है। आप देखे होंगे कुछ लोग के पास बहुत कम समय में बहुत अच्छा तैयारी कर लेते हैं, पता चला एग्ज़ाम से एक महीना पहले पढ़ता है और एग्ज़ाम को क्रैक कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि उन लोग का एक सटीक स्ट्रैटेजी तैयार रहता है और उसी स्ट्रैटेजी पे वो लोग काम करते हैं और सफल हो जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि सौंध माटी कहानी संग्रह का चौथा कहानी माय के लोर, ठीक है, और इसके जितने भी वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं इस टॉपिक के, उन सभी वस्तुनिष्ठ प्रकार के यानी MCQ objective type के जो भी क्वेश्चंस बनेगा उन्हीं पर चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, तो ये चौथा कहानी है। इससे पहले 3 वीडियो ऑलरेडी मैं डाल चुका हूँ, अगर आपको देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर आप वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि माय के लोर, ठीक है, ये जो अर्थ है इसका मतलब क्या है, ठीक है, खोरठा में। ठीक है, तो माय के लोर का मतलब होता है माँ का आंसू। ठीक है, ये क्लियर हो गया। और ये है, आप देख सकते हैं, ये विषय सूची में आपका चौथा नंबर कहानी संग्रह, यानी अगर किताब में देखेंगे तो प्री पेज नंबर जो है 26 में ही आपको मिल जाएगा कहानी। ठीक है, तो ये है आपका कवर पेज, देख सकते हैं, ये सौंध माटी है और इसके जो लेखक हैं, याद रखिएगा, माई के लोर कहानी के लेखक कौन है, विनोद कुमार। ठीक है, विनोद कुमार जी हैं। तो चलिए दोस्तों, आप सभी को फिर से एक बार कहूँगा कि आप में से जो भी नए हमारे इस चैनल में, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, हम लोग बिना समय को व्यर्थ किए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और फटाफट इनके ऑब्जेक्टिव टाइप के जो भी प्रश्न हैं इनको देख लेते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों, स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा इस कहानी का पहला जो ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न है कि माय के लोर कहनी कौन किताबें छपल है। देखिए ये तो आप सभी लोग बता देंगे, चूंकि अभी हम दिखाए हैं आपका विषय सूची भी, तो माय के लोर कहनी कौन किताबें छपल हल। ठीक है, तो कौन सा किताब है जिसमें हम लोग अभी चर्चा कर रहे हैं, तो ये है सौंध माटी। ठीक है, तो ऑप्शन बी is आपका राइट आंसर होगा, सौंध माटी। ठीक है, तो माय के लोर आपको याद रखना है कि माय के लोर जो कहानी है वो कौन किताबें छपल हल, तो आप रखिए याद कि ऑप्शन बी यानी सौंध माटी कहानी संग्रह। ठीक है, चलिए इसका हम लोग ये देख लेते हैं। देखिए इसमें विषय सूची में दिया हुआ है, आप इसमें देख सकते हैं नंबर 4 नंबर जो कहानी है आपका, यानी पेज नंबर 26 में मिल जाएगा ये कहानी आपको माई के लोर। ठीक है, चलिए अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पर है दोस्तों कि सुरजा बाप कहाँ काम कर रहल। इस कहानी को जब पढ़ेंगे तो सुरजा ही इस कहानी के एक तरह से हीरो है, तो इनका बाप कहाँ काम करल हल।
मतलब इनके पिताजी जो था वो कहाँ काम करता था? सुरजा, ठीक है। ऑप्शन दिया हुआ है कि गिरजा बाबू के यहाँ, महेश बाबू के यहाँ, बिरजू बाबू के यहाँ और कोलियरी में, ठीक है। तो ये कहाँ काम करता था? ये करता था गिरजा बाबू, ठीक है। गिरजा बाबू के यहाँ सुरजा के पिताजी जो थे काम करते थे, यानी ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। देखिए इसका विश्लेषण भी देख लीजिए। इसमें देखिए, माय कहले रहे बेटा तोय हमर छोड़ा छोड़ के मत जो कि यहाँ दिन गुजर नी जितो, आ गिरजा बाबू घारे सदे सदे तोर बाप हाड़ कूट के कमाइल धमाइल, ठीक है। तो इनके पिताजी जो थे यानी सुरजा के, ये इनका माताजी इनको कह रहा है कि तुम बाहर मत जाओ, यहीं पे काम करो। तुम्हारे पिताजी जो थे यहीं पे गिरजा बाबू के यहाँ पर काम धाम किया, ठीक है। देखिए उसमें कहा गया है, कहिए ओकर ज़िंदगी में हम भीख मांग लो, यानी उनके तुम्हारे पिताजी जब थे काम करते थे तो क्या हम किसी के आगे भीख मांगने गए थे? तो तुम भी वहीं गिरजा बाबू के यहाँ पे चले जाओ काम करने के लिए, ठीक है। तो वही कहा गया है कि सुरजा के बाप कहाँ काम कर रहा ना, गिरजा बाबू के यहाँ, ठीक है। अब देखिए तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है कि माय के लोर कहनिए लिखवैया केहल, मतलब इस कहानी के लेखक कौन है, ठीक है। कहानी के लिखवैया, ठीक है, खोरठा में से कहा जाता है लेखक को लिखवैया कहा गया है कि केहल। तो ऑप्शन दिया हुआ है BN Ohdar, professor Vinod Kumar, AK Jha और विश्वनाथ दसौंधीराज, ठीक है। तो इनके लेखक कौन है? सौंध माटी कहानी संग्रह का कहानी है तो विनोद कुमार जी, याद रखिएगा विनोद कुमार जी, यानी ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। BN Ohdar sir का अगर किताब की बात करें तो इनका खोरठा निबंध जो बुक आता है वो है BN Ohdar का। अजगर विश्वनाथ दसौंधी राज का है, ठीक है। और AK Jha का भी कुछ किताब है, हमको अभी माइंड में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। अब आते हैं हम लोग चौथा प्रश्न, आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा दोस्तों कि माय के लोर कहानी के मुख्य पात्र रहल हल, ठीक है। इस कहानी के मुख्य पात्र के रहल हल, मुख्य पात्र, चूंकि मुख्य पात्र की बात किया गया है, ठीक है, मुख्य पात्र रहल हल। देखिए इसमें दिया हुआ है सुरजा, नरेना, मंगरा और गिरजा बाबू। वैसे अगर देखेंगे दोस्तों इस कहानी को जब आप पढ़ेंगे तो इस कहानी में ये जो चारों नाम है, ठीक है, ये चार के चारों नाम आपको मिलेंगे। यानी इस कहानी के अगर किरदार की बात करें, यहाँ पे मुख्य पात्र की जगह किरदार होता तो ये चारों नाम में सभे होता, लेकिन इसमें मुख्य पात्र कहा गया है तो सुरजा होगा, ठीक है, यानी ए आपका होगा राइट आंसर, ठीक है। बाकी नरेना, मंगरा, गिरजा बाबू ये सभी का चर्चा किया गया है कहानी में, ठीक है। चलिए अब लोग देखते हैं पांचवा प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि माय के लोर कहनी में, ठीक है, माय के लोर कहनी में केकर बावां आँख, ठीक है, देखिए बावां आँख बात किया गया है केकर बावां आँख फरकल रहल हल, ठीक है, केकर बावां आँख। तो इसमें दिया हुआ है कि सुरजा कर, सुरजा मायक, गिरजा बाबू कर और सुरजा कर मेहरारू। मेहरारू का मतलब है एक तरह से इनकी औरत यानी वाइफ, इसी को मेहरारू कहा गया है, ठीक है। तो इस कहानी में क्या हुआ, किसका बावां आँख फरकल हल?
चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखिए माय के लोर ये कहानी है, ठीक है। अच्छा रुकिए एक मिनट, इसको मैं रेड कर लेता हूँ कलर, ताकि आप लोगों को देखने में सुविधा हो, ठीक है। देखिए ये है दोस्तों माय के लोर कहानी जो है, इसके देखिए यहाँ पे कहा गया है कि आज हमर बावा आँख फरकल है, जरूर करना बेस बात है तक। देखिए गांव घर में ये कहावतें होती है कि अगर बावा आँख फरक रहा है आपका तो कहा जाता है कि कुछ अच्छा होगा, क्योंकि औरत का बावा आँख को शुभ माना जाता है और जो बॉयज़ होते हैं यानी जो मेल कैटेगरी में होते हैं उनका अगर दाहिना आँख फड़कता है तो गांव घर में दाहिना आँख लड़कों के लिए शुभ माना जाता है और जो लेडीज़ होते हैं उन लोगों के लिए बावां आँख, ठीक है। तो इनका माँ ये कह रहा है कि आज हमर बावां आँख फरकल है, जरूर करना बेस बात है तक, यानी सूरजा के माता जी का, ठीक है। तो केकर बावां आँख फरकल हुआ था? सूरजा के माता जी का, ठीक है। यानी आपका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा बी, माफ़ करिएगा ए नहीं होगा, बी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग चलते हैं इसका छठा प्रश्न। देखिए दोस्तों छठा जो प्रश्न है आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ठीक है। छठा प्रश्न क्या कर रहा है कि के कहल हल हम तो पाकल आम नियर यो, ठीक है। इस कहानी को अगर जब पढ़ेंगे तो इस कहानी में इस बात का चर्चा किया गया है कि हम तो पाकल आम नियर ही हो, यानी मैं पका हुआ आम के जैसा हूँ, ये किसने कहा था, ठीक है। ऑप्शन दिया हुआ है कि मंगरा, गिरजा बाबू, झमना और सूरजा माई, ठीक है। तो ये राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर इसका डी होगा, यानी सूरजा के माता जी ये बात कहा था कि हम तो पाकल आम नियर ही हो। क्योंकि इस कहानी को जब आप पढ़ेंगे तो इस कहानी में ये आपको मिलेगा कि सूरजा रोजी रोटी कमाने के चक्कर में कह रहा है कि जिनकी माता जी है इनको कह रहा है कि मैं हमहूँ अब कहीं दूर जाके कुछ बढ़िया काम करब, ठीक है, ताकि इनको घर में कुछ पैसा मिलेगा, ठीक है, ज़्यादा, ताकि हम भी अपने बच्चे औरत को बढ़िया से बढ़िया परवरिश कर सकें, ठीक है। तो यही बात सुन के इनका माता जी को थोड़ा टेंशन हो जाता है कि बेटा तुम हम छोड़ के चल जाओगे। तो यही सुन के क्या होता है कि वो कहता है कि बेटा हम तो पाकल आम नियर ही हो, तू अगर हमका छोड़ के चल जेबे तो हम कैसे रहब, ठीक है। तो यही बात कहा जा रहा है। देखिए इसमें देख सकते हैं कि गेल माई मने मने सोचे लागले कि हमर एगो बेटा हमर आँचर तरे रहोइया हमर छोड़ दूर जाए, ये हमार से नाव सहतई। इनके माताजी कह रहे हैं, ठीक है, इनके माताजी कह रहा है कि एक एक बेटा है मेरा और ये भी हमसे छोड़ के दूर अगर चला जाएगा तो ये हम नहीं सह पाएंगे, यही कह रहा है। माई तजबीज करके कहलाई, यानी इनको बेटा को समझा रहा है कि बेटा हम तो पाकल, देखिए यहाँ पर हम तो पाकल आम नियर ही हो, ठीक है, कखनी कोनो बेरा ई दुनिया से टिंगर जेबो सेले पक्का तो मत जो। मतलब इनका माता जी कह रहा है कि मेरा तो पाकल आम नियर है, मेरा कोई गारंटी नहीं है इस लाइफ का, बचे हुए जो जितने भी दिन है, इसीलिए तुम हमको छोड़ के मत जाओ, यहीं रहो जब तक हम हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों अब हम लोग देखेंगे सातवां प्रश्न, और सातवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि सूरजा जो था अपन बाप का बेटा है, यानी अपने बाप का जो बेटा था वो कितना नंबर का बेटा था, वही कहा गया है कि अपन बाप का बेटा है, ठीक है। ऑप्शन दिया हुआ है एक गो, 2 गो, 4 गो और 3 गो, ठीक है। तो सुरजा जो था इस कहानी में पढ़ेंगे, इस कहानी में अपना बाप का एक ही बेटा था, माँ बाप का, तो वही है आपका राइट आंसर क्या होगा, ए, यानी अपन हम माँ बाप का एक ही गो बेटा है, ठीक है। देखिए इसका एक्सप्लेनेशन में देखिए, पहला एकदम पढ़िए पहला लाइन को कि सुरजा अपन माए बाप के एक एक गो बेटा, ठीक है, क्लियर है। सुरजा अपन माए बाप का क्या है, यहाँ पर देखिए इस चीज़ को, एक एक गो बेटा और ओकर लंबा लसर देही, ठीक है, ये आगे चर्चा करेंगे, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। अब हम लोग चलेंगे आठवां प्रश्न कि सुरजा के देखे में कैसन रहल हल, यानी सुरजा जो था वो दिखने में किस टाइप के थे, ये प्रश्न कहा गया है। कहा गया है, देखिए ऑप्शन है लंबा लसर देही वाला, मतलब लंबा चौड़ा, जिसको खली जैसा, खली मतलब खली नहीं, खली टाइप का दिखने में, खूब चाकर छाती, मतलब समझ ही रहे हैं पूरे 56 इंच का सीना वाला, और घोंघचल चूल वाला, मतलब क्रिसगेल ड्रैन ब्रावो टाइप का बाल इनका, और ऊपर सभी, मतलब ऊपर के जितने भी ऑप्शन है सभी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, डी, यानी उपरोक्त सभी। इसको आप पढ़ेंगे इस कहानी में मिल जाएगा आपको। देखिए मैं इसको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर आप देखिए स्क्रीन पर जो आपका एनालिसिस में आया हुआ है कि सुरजा अपन माए बाप के एक एक बेटा, ओकर लंबा लेसर देही, ठीक है, यानी कौन सा ऑप्शन ए, ए हो जा रहा है। फिर देखिए खूब चाकर छाती, मतलब चाकर छाती का मैं कहने का अर्थ है कि चौड़ा छाती, ठीक है, मतलब 56 इंच वाला, तकरों पे घोंघचल चूल, मतलब क्रिसगेल, ठीक है, ये वाला ऑप्शन सी। तो क्या होगा, उपरोक्त सभी, यानी आपका आंसर जो राइट आंसर क्या होगा, डी, डी आपका सही आंसर होगा, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे इसका नौवां प्रश्न। देखिए नौवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है दोस्तों कि सुरजा के बाप मर गेल हल कब, इनका बाप पिताजी मर गेल हल, सुरजा जखन 10 वर्ष के हेल तखने, ठीक है, सुरजा चेंगवाइन हेल तखने, जब बच्चा था तभी कह रहा है कि सुरजा जखन 5 वर्ष के हेल तखने, और सुरजा ज्ञान भेल के पहले, यानी इनके ज्ञान से पहले। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, D, D is right answer होगा, यानी सुरजा का ज्ञान भेल के पहले ही इनके पिताजी का देहांत हो जाता है, ठीक है। देखिए इसमें आप देख सकते हैं कि सुरजा अपन माई बाप के एक एगो बेटा, ओकर लंबा लसर देही खूब चाकर छाती, तकरो ले घंचल चूल, और सुरजा के बाप ओकर ज्ञान भेल के पहले मर गेल, ठीक है। आप इस जगह को देखिएगा, ये वाला ऑप्शन, ठीक है, ज्ञान भेल के पहले मर गेल, ठीक है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, यानी डी, डी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, 10वां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर कि सुरजा कर परिवार कई गो आदमी रहल हल, यानी इनके परिवार में कितने आदमी थे टोटल। ऑप्शन दिया हुआ देखिए, मोट 3 गो, मोट 4 गो, मोट 5 गो और मोट 6 गो। तो कितने थे, मोट 4 गो, मतलब ये थे सुरजा थे, इनकी वाइफ, इनका बेटा और इनके माताजी। तो कितने हुए टोटल, 3 + 1 यानी 4, ठीक है। तो टोटल कितना हुआ, 4 गो आदमी था, यानी बी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। देखिए इसका विश्लेषण, देखिए परिवार तो छोट खाट, मोट 4 गो बेगायत, ठीक है, क्लियर है, मोट 4 गो।
यहाँ पर देख सकते हैं आप, मोट चार गो बेगायत, ठीक है। तो ये 10वां नंबर का प्रश्न। तो दोस्तों आप सभी को मैं यही एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि आप में से जो भी रीजनल लैंग्वेज खोरठा को रखे हैं और उन सभी को यही कहना चाहूँगा कि खोरठा का मैं हर टॉपिक का MCQ जितना भी हो सकता है मेरे से पॉसिबल सभी टॉपिक का MCQ करवाने की कोशिश कर रहा हूँ और लगातार इसको लेकर वीडियो भी ला रहा हूँ और आगे भी लाने की पूरी कोशिश रहेगा। दोस्तों आप में से जो भी Khortha as a regional subject choose किए हैं वो लोग को अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और उन दोस्तों को शेयर करिएगा जो Khortha as a regional language रखे हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आएंगे 11वां नंबर प्रश्न पर, ठीक है। 11वां नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर कि सुरजा कर बेटा का नाम रहल। देखिए सुरजा जो इस कहानी के मुख्य पात्र रहे हैं, ठीक है, इनका बेटा का क्या नाम था, ठीक है। नाम दिया है मंगरा, झमना, नरेना और बिहारी। तो राइट आंसर क्या होगा? सी। यानी इस कहानी को जब पढ़ेंगे आप तो सुरजा का एक बेटा है और बेटा का नाम है नरेना और इनकी वाइफ और इनके माताजी, इनके पिताजी का तो इनके ज्ञान होने से पहले ही देहांत हो जाता है, ठीक है। तो बेटा का नाम हो गया नरेना। मंगरा इसी के गांव का ही एक आदमी है मंगरा, ठीक है। झमना मंगरा का ही बेटा है, आगे चर्चा करेंगे इसके बारे में भी, ठीक है। देखिए इसका विश्लेषण देखिए कि परिवार तो छोट खाट मोट चार गो बेगायत, एक माई के आपन दुओ बेगायत और ओकर छौड़ा छौड़ा नरेना, यहाँ बच्चा को छौड़ा कहा गया, ठीक है, छौड़ा कहा गया नरेना, ठीक है। क्लियर है दोस्तों। चलिए अब हम लोग आते हैं 12वां नंबर प्रश्न कि सुरजा कर घर कैसन रहल, यानी इनका घर जो था वो कैसा था, कैसन रहल, ठीक है। सीमेंट के बनवल घर, सीमेंट मतलब होता है पक्का मकान जिसको कहते हैं, ठीक है, सीमेंट के बनवल घर। सरकारी घर, सरकारी घर का मतलब आप समझ ही रहे हैं कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो घर सरकार के द्वारा प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, सभी लोग को जो दिया जा रहा है वो घर। तीसरा ऑप्शन है खजूर के छाइन देल, यानी आप देखे होंगे खजूर का जो पत्ता होता है, ठीक है, और उसी के पत्ता को काट को के सुखाने के बाद उसको घर बनाया भी जाता है, कहीं देखे भी होंगे गांव घर में ऐसा घर। तो खजूर के छान देल घर और है खपरा कर घर, यानी डी ऑप्शन, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर होगा सी, यानी खजूर के छान देल घर है सूरजा के, गरीब घर है, ठीक है। देखिए इसका विश्लेषण, रुकिए इसमें मैं कलर आप लोगों को थोड़ा दिक्कत हो रहा होगा, येलो कलर में, रेड कलर में। देखिए परिवार तो छोट खाट मोट चार गो बेगायत, एक माई के अपन दुयो, देखिए एगो छोट है, देखिए इनका गाँवे बहराडी में एगो छोटे खाटे खजूर, ठीक है, खजूर के छान देल घर, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका सी होगा आपका राइट आंसर, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया है दोस्तों। अब हम लोग चलेंगे इसका 13वां नंबर प्रश्न क्या है कि गिरजा बाबू बखरिया में केते मजूरी, देखिए मजदूरी को ही मजदूरी कहा गया है, मिलल हल, ठीक है, यानी गिरजा बाबू के यहाँ पर काम करने से कितना मजदूरी मिलता था। दिया है कि 2 सेर जोंढरा, 200 टाका, 5 पैला जोंढरा, 100 गो रुपया। ठीक है, तो राइट आंसर इसका क्या होगा? 2 सेर जोंढरा। मजदूरी के तहत इनको मिलता था कितना? 2 सेर जोंढरा, गिरजा बाबू बखरिया में काम करने से। ठीक है, राइट आंसर ए होगा। देखिए इसका विश्लेषण भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि पैत एतवार के सरकारी छुट्टी दे है। ठीक है, इनके माता जी कह रहा है कि तुम भी वहीं पे चले जाओ, बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे आप देखे होंगे कि हर गांव में क्या होता है ना, माहौल जैसा होता है दोस्तों वैसे ही उसका परवरिश भी होता है। ठीक है, तो सुरजा को भी इस बात का, चूंकि इनके और जो दोस्त लोग थे ये लोग बाहर में जाकर काम करते थे, ठीक है, तो इनको भी लगने लगा कि हम भी बाहर जाएंगे। नॉर्मली सब केरल सूरत जाते हैं, तो इनको भी ये लगना लगा था कि हम भी बाहर जाकर काम करेंगे। तो इनके माताजी यही कह रहे थे कि बाहर मत जाओ, तुम भी तुम्हारे पिताजी की तरह गिरजा बाबू के यहाँ पर जाओ, काम करो। लेकिन सुरजा को जो ये पैसा मिलता था 2 सेर जोंढरा, उससे चलता नहीं था। आज के मॉडर्न युग के लड़का लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पैसा चाहिए। ठीक है, तो जिस वजह से उनको यहाँ पर काम करने में हिचकिचाहट हो रहा था और लग रहा था कि नहीं, यहाँ से काम करने से गुजारा नहीं होने वाला। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, पैत एतवार के सरकारी छुट्टी दे मुद्दा हमनिन खातिर एको छुट्टी ना हो। ठीक है, उगला से डुबला तक हाड़ पंजर कूट के बखरिया में काम कर लूँ, मुद्दा मजदूरी मिलते कहते। देखिए यहाँ पर 2 सेर जोंढरा, ठीक है, ये वाला लाइन, ठीक है, 2 सेर जोंढरा, ठीक है, जलपाने कोनो ठेकान ना हो। ठीक है, अब आते हैं हम लोग 14वां नंबर प्रश्न दोस्तों। ठीक है, मंगरा मायक हाथे कई गो रुपया थमाए देली, यानी मंगरा जो था उसी के गांव का था, ठीक है, सुरजा के ही गांव का। और मंगरा क्या करता था, बाहर में जाकर काम करता था और वहाँ से बहुत सारा पैसा वैसा लेके जब घर लौटा था तो उसी को देखकर सुरजा के मन में भी ये ख्याल आया था कि हम भी बाहर जाएंगे, अच्छा खासा पैसा कमाएंगे, हम भी अपने बीवी बच्चों माताजी और घर अच्छा घर बनाएंगे, परवरिश करेंगे। तो ये चीज़ सुरजा के मन में भी आया था। तो मंगरा जब वहाँ से उधर से लौटा तो माया खाते कई गो रुपया थमाई दिली, यानी उधर से जब लौटे थे मंगरा तो माया खाते कई गो रुपया थमाई दिली। ठीक है, तो दिया हुआ है देखिए 4 कोरी, 5 कोरी, 500 रुपया और 3 कोरी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों एक बार देख लेते हैं। देखिए राइट आंसर है कि माई के हाथे 4 कोरी, ठीक है, यानी 4 कोरी कौन सा होगा, ऑप्शन ए राइट आंसर। तो देखिए कोरी का जो मतलब होता है दोस्तों 20 रुपया को एक कोरी कहा जाता है। 4 कोरी का मतलब होता है सीधी से आप 20 × 4 = 80, यानी टोटल 80 रुपया की बात है। ठीक है, एक कोरी का मतलब ही होता है 20 रुपया को कोरी कहा जाता है। ठीक है, 4 कोरी का मतलब 80 रुपया थमाई दिली मंगरा। ठीक है, चलिए अब हम लोग देखते हैं 15वां नंबर क्वेश्चन कि सुरजा गिरजा बाबू से, देखिए सुरजा गिरजा बाबू से कई रुपया मांगल। देखिए इस कहानी को जब पढ़ेंगे तो सुरजा के जो बेटा है नरेना, ये कभी बीमार पड़ जाते हैं। ठीक है, और वैसे स्थिति में क्या होता है ना, सुरजा के पास पैसा का बिल्कुल अभाव होता है। वैसे स्थिति में क्या करता है सुरजा, दौड़ते हुए गिरजा बाबू के यहाँ जाता है और कहता है कि बाबूजी, मतलब इनके पैर पकड़ के कहता है कि मेरा बेटा का तबीयत खराब है, कुछ रुपया मांग ल। तो उसी से कुछ रुपया मांगा गया था, तो वही प्रश्न कहा गया है कई रुपया मांगल हल। ठीक है, ऑप्शन है 2 गो रुपया, 5 गो रुपया, 200 रुपया और 500 रुपया। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? देखिए राइट आंसर होगा इसका 5 गो रुपया, बी आपका सही आंसर होगा। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए 5 गो रुपया। ठीक है, गिरजा बाबू गोड़े धर के मांग लूँ, लेकिन उन्होंने क्या किया, गिरजा बाबू ने इनको कह दिया कि तुम तो ऐसे भी अच्छे चाल चलन के नहीं लगते हो, इसीलिए तुमको पैसा तो हम देंगे नहीं, और ऐसे भी तुम बहुत बदमाश टाइप के इंसान हो, इसीलिए उनको नहीं दिया था। जिस वजह से सुरजा जो था इसको मन ही मन बहुत ही ठेस पहुंचा और इसीलिए इन्होंने ठान लिया था कि अब कुछ भी हो जाए मैं गिरजा बाबू के यहाँ काम नहीं करने जाऊँगा। अब देखिए 16वां नंबर प्रश्न कि बखरिया के नाम सुन ले केकर रोआ सिहरा जीतलक। चूंकि देखिए सुरजा के साथ ऐसे घटना घट चुका था। देखिए बहुत क्लियर है, आप कहानी को पढ़ेंगे तो एक एक आंसर को आप धड़ल्ले से दे देंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा चूंकि खोरठा लैंग्वेज में जिन लोगों को पकड़ा नहीं है थोड़ा समझने में, वैसे पढ़ेंगे तो आसानी से जितने भी क्वेश्चंस आपको पूछा जाएगा आराम से कर लेंगे। ठीक है, तो बखरिया के नाम सुन ले केकर रोआ सिहरा जीतलक, किसका? ऑप्शन ए राइट होगा, सुरजा। ठीक है, क्योंकि ये क्या हुआ था, काम करवाया जाता था बहुत, मजदूरी कम मिलता था। विपद यानी आपत्ति के समय क्या हुआ था, जब सुरजा गया था गिरजा बाबू के यहाँ पर कुछ पैसा, इनके बेटा बीमार था लेकिन नहीं दिया, जिस वजह से क्या हुआ, इनका मन में ही एक ये हो गया था कि नहीं कुछ भी हो जाए सुरजा बाबू के बकरिया में कभी काम करने नहीं, इसीलिए जब भी बकरिया का नाम सुनते थे इसका क्या होता है, रोहा सिहर जाता था। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा, ए। और बाकी ये सब होगा नहीं, मंगरा, झमना और नरेना। ठीक है, ये सब। अब देखिए इसका, देखिए विश्लेषण देख लीजिए एक बार दोस्तों कि देले, देखिए यहाँ पर बखरिया काम कर लिए, बखरिया के नाम सुन ले हमार रोहा सिरो। ठीक है, ये अपने माताजी को सुनाता था ये कहानी कि माताजी ऐसा ऐसा था कि मेरे साथ ऐसा भी हुआ है कि जब मेरा बेटा का तबीयत खराब हुआ था, गिरजा बाबू के हम यहाँ गए थे, लेकिन गिरजा बाबू ने हमको 5 गो रुपया देने से मना कर दिया था। तो यही बात को जब सुनता है तो उनके माताजी को भी दुख होता है कि ऐसा ऐसा हुआ है। ठीक है, चलिए अब हम लोग चलते हैं 17वां नंबर क्वेश्चन कि सुरजा के कौन गाड़ी पकड़े कर रहना, यानी सुरजा अब ठान लिया था कि अब हम गांव में नहीं रहेंगे, हम भी जाएंगे बाहर, हैं बाहर कहीं काम करेंगे, केरल हो सूरत हो कहीं भी। उस ये कहानी में उल्लेख नहीं किया गया है कि कहाँ गया है काम करने के लिए, लेकिन बाहर जाने के लिए पूरी तरह से अब तैयार था। तो यही प्रश्न में कहा गया है कि सुरजा कौन गाड़ी पकड़े रहा, यानी अब तैयार हो गया था, अब बस उसको ट्रेन पकड़ाना था और ट्रेन से जाना था बाहर काम करने के लिए, ढेर सारा पैसा लाने के लिए। ठीक है, देखिए ऑप्शन जो है कि 12 बजवा गाड़ी, 7 बजवा गाड़ी, 8 बजवा गाड़ी और 6 बजवा गाड़ी। ठीक है, गांव घर में ऐसे ही बोली चाली चलता है, 12 बजवा गाड़ी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो होगा आपका होगा बी, यानी 7 बजवा गाड़ी। ठीक है, 7 बजवा गाड़ी ट्रेन पकड़ के जो सुरजा था अब ये चल दिए बाहर कि अब काम करेंगे, बहुत सारा पैसा लाएंगे, ढेर सारा अपना बीवी बच्चा का परवरिश अच्छे करेंगे, अच्छे स्कूल्स में पढ़ाएंगे, जिस वजह से क्या तो 7 बजवा का ट्रेन पकड़ लिया। ठीक है, सुरजा का। देखिए इसका विश्लेषण भी देख लीजिए। देखिए यहाँ पर एक मिनट मैं थोड़ा कलर चेंज कर लूँ दोस्तों।
हाँ देखिए यहाँ पर 7 बजवा गाड़ी पकड़े के रहन हल, ठीक है। देखिए ये है घर गृहस्थी क्या क्या नहीं, एक धाव समझावे कोशिश करला, कहले ए माई तोय धोर बांध, मतलब धीरज रखो तुम, हैं हम फिर आओ, मतलब मैं लौट आऊँगा, हैं आर घर गृहस्थी के संभार लेवक, मतलब घर गृहस्थी की जो स्थिति है, मिट्टी का घर है, खजूर का छाइन है, सबको मैं सब ठीक कर लूँगा। सूरजा के जायक बेरा हो गलक, मतलब समय हो गया था, सहले 7 बजवा गाड़ी पकड़न रहा आर माइठिन गोठियाई नाव पारला और नरेना समेत दुयो बेगायत मायक गोड़ के धुर अपन मुड़े राख, मतलब उन दोनों को हाथ पकड़ के माताजी को बोला कि माताजी आप इन दोनों के देखभाल करिए, मैं चलता हूँ 7 बजे का गाड़ी से और लौट के आऊँगा, तब घर गृहस्थी की स्थिति पूरी तरह से संभाल लूँगा, ठीक है। यानी राइट आंसर क्या होगा? बी। अब आएंगे हम लोग 18वां नंबर प्रश्न, इस टॉपिक के जो भी दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है इस टॉपिक के, ठीक है, माई के लोर कहानी के, तो सभी को मैं कोशिश कराने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आप लोग के इस टॉपिक से जितने भी संभावित प्रश्न पूछे जा सकते सभी को आप आसानी से कर जाएं, ठीक है। 18वां नंबर प्रश्न दोस्तों आपके स्क्रीन पर कि सूरजा गोड़े साज लेलक, यानी जाने से पहले सूरजा अपन गोड़े साज लेलक, मतलब गोड़ में क्या पहन लिया, पैरों में, गोड़, गोड़ कहने का मतलब है पैर। टायर के चट्टी, पहले होता था गाँव घर में लोग जो फोर व्हीलर्स व्हीकल्स होते थे, एम्बेसडर कार हो, मारुति हो, इसका जो टायर होता है ना दोस्तों, इस टायर का भी काट के चप्पल बनाया जाता है, उसी को चटी कहा गया है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है मचमचकनिया जूता, एकदम फर्स्ट क्लास जिसको कहते हैं। चमड़ा के चट्टी, चमड़ा का जो लेदर का आता है सैंडल, उसी को चमड़ा का चट्टी कहा गया है। और कपड़ा के जूता। तो राइट आंसर क्या होगा? बी, मचमचकनिया जूता, माने एकदम फर्स्ट क्लास जिसको बोलते हैं, फर्स्ट क्लास जूता पहन के सूरजा 7 बजे ट्रेन पकड़ के बाहर चल देता है काम करने के लिए, ठीक है। 19वां नंबर प्रश्न दोस्तों आपके स्क्रीन पर कि माटिक मूर्त बन गेलिक, माटी का मूर्त कौन बन गया? देखिए ऑप्शन दिया है कि सूरजा के जनी, जनी के मतलब इनका औरत, वाइफ को कहा गया, सूरजा के जनी। नरेना जो कि सूरजा का कौन था? बेटा था। सूरजा के माई और सूरजा। तो राइट आंसर होगा आपका सी, यानी सूरजा के माई। जब सूरजा ये कहानी सुना रहा था ना इनके माताजी को कि माताजी ऐसा ऐसा आप तो हमको कह रहे हैं कि गिरजा बाबू के यहाँ पर जाओ काम करो, मजदूरी मिल जाएगा, बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, it's okay, कोई दिक्कत नहीं आता। लेकिन ऐसा दिन आया था जब मेरा नरेना का तबीयत ख़राब हो गया था, वैसे स्थिति हम गिरजा बाबू के जाके पैर पकड़ ले लिए, लेकिन वो हमको 5 गो रुपया न दे ले ली। इसीलिए उसको यही बात जब सुनता है इनके माताजी, तो इनके माताजी माटी मूर्त बन गई, मतलब सुन के इनको बहुत दुख हो जाता है इनके माताजी को, ठीक है।
अब आएंगे दोस्तों अंतिम प्रश्न इस टॉपिक का, माय के लोर का, और 20वां नंबर प्रश्न कि के आपन जनिया खातिर बेस बेस साड़ी झूला आइन देली। देखिए साड़ी झूला का मतलब साड़ी, ठीक है, साड़ी झूला पेटीकोट जिसको कहा जाता है, आइन देली, ठीक है। ऑप्शन है मंगरा, झमना, सुरजा और बिहारी। बिहारी तो इस कहानी का पात्र ही नहीं है एक तरह से, ठीक है। मंगरा इस कहानी के पात्र है, तो आपका ये तो क्लियर है कि ये आपका आंसर होगा नहीं, ठीक है। मंगरा, चूंकि मंगरा बाहर रहता था, बहुत सारा पैसा कमा रहा था, और जब आया था तो उसी टाइम समय वो क्या कहता है, अपने जनी यानी अपने वाइफ के खातिर बेस बेस मतलब बढ़िया बढ़िया साड़ी ये सब ला दिया था अपने बीबी के लिए, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? ए, मंगरा, मंगरा ला दिया था। और झमना जो था क्या था, इसका बेटा था, इसका बेटा था आपका झमना, ठीक है। देखिए इसका विश्लेषण, देखिए यहाँ पर देखिए, 3 बछर बीतल नखे जखनी कायल खोरियो में मंगरा के आवत देख लू। ये सुरजा ये बात कह रहा है अपने माता जी को कि हम मंगरा को हुआ आते हुए देखें, मूड सक पकाई गलक, मतलब समझे, मतलब कि उनको देख के बोलते हैं ना कि मेरा माथा घूम गया, वही है, मूड सक पकाई गल, बेस मोटाई गलक और कहलक, मतलब वहाँ से आया हुआ है, अच्छा खाया पिया, मोटा गया है थोड़ा है, मोटाई गलक और कहलक कि ऊ अपन जेनियो ले, मतलब मंगरा ये बात उनको कह रहा है सुरजा के, जेनियो ले, जेनी ले बेस बेस साड़ी झूला और अपन छौड़ा झमना खातिर आंग पैंट लाइन दिली, ठीक है। तो क्लियर है दोस्तों, राइट आंसर क्या होगा आपका ए, यानी मंगरा अपने बीवी के लिए अच्छा अच्छा कपड़ा उपड़ा लेते आया था। तो दोस्तों ये रहा माय के लोर कहानी के संभावित और इम्पॉर्टेंट 20 प्रश्न, यानी इस टॉपिक के लगभग इतने ही प्रश्न बनाए जा सकते हैं, और भी प्रश्न बन सकता है लेकिन वो उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इसीलिए 20 इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर चर्चा कर दिए। और इसके अगला जो टॉपिक हो उसका भी वीडियो मैं बहुत जल्द लेके आऊँगा। और ये कार्यक्रम जो है दोस्तों ये सिलसिलेवार रहेगा, यानी लगातार हर टॉपिक का MCQ videos मैं अपने तरफ से कराने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। धन्यवाद।